नमस्कार बहुत स्वागत है आपका पौधों को घर में लगाना हर किसी को पसंद है चाहे वो फूलों के हो या फिर वो कोई सजावटी पौधा हो तो सास्त्र में कुछ ऐसे पौधे के बारे में बताया गया है जो घर के लिए बहुत सूभ होते हैं लेकिन कुछ पौधे हैं जिन से बचके रहना चाहिए क्योंकि ये पौधे अपने साथ नकात्म कुर्जा को लाते हैं जीवन में मूस्किने बढ़ा देते हैं आप लाग प्रयास कर लो आप ना प्रसन रह पाओगे न धन से बचा पाओगे और ना आपका स्वास्त अच्छा रहेगा इसलिए ये जानना आवस्सक है कहते हैं घर में पेर लगाने से हर्याली आती है और घर में रहने वाले लोगों का स्वास्त अच्छा रहता है लेकिन क्या आपको पता है वास्तू कि इनुसे और कुछ पौधे बहुत सुभ होते हैं और घर में लगाते ही आपको भागे का साथ आपको मिलने लगता है बरकत चली आती है और उनमें से पहला पौधा है अनार का पौधा है कहा जाता है जिस घर के मुख्य दर्वाजे के ठीक सामने बाहर में अनार का पौधा हो ऐसे ब्यक्ति का स्वास भी अच्छा होता है और करजों से मुख्ति मिल जाती है घर में सम्रिद्धी आती है हल्दी का पौधा अगर हल्दी का पौधा अपने घर के गमले में भी लगाते हैं तो नेगेटिव इनर्जी आपको प्रिसान नहीं करती और हल्दी में अगर फूल आ जाए तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में खुशाली अब बस आने वाली है अपरा जीता जिसको हम लगता है और इस पुस्प को भगवान स्री हरी ही नहीं बलकि भगवान स्री कृष्ण सिप जी और गनेज जी मादुरुगा को भी अतीप्री है लाल रंग का गुलाब वैसे तो गुलाब का पुस्प आप कभी भी कहीं भी लगा सकते हैं लेकिन माना जाता है घर के अंदर दिन दूनी राचों बढ़ता चला जाता है लेकिन वेवस्था ये करना है कि नारियल का पेड़ आपके घर के कहीं विप्री दिसां में ना हो यानि आप उसको हमेशा दक्षिन पस्चिन साइड लगाएं कि नारियल का पेड़ उचा भी हो जाए तो वास्तु दोस्त ना ल सवाजे के बाहर दाहिने तरफ आप लगा सकते हैं घर में सुक्सम्रिद्धी बढ़ेगी और लोगों की बुरी नजर भी आप लोगों पर नहीं पड़ेगी तुलसी का पौधा जिसको मालक्षमी का सवरूप मांते हैं हर किसी के घरांगन में है कहते हैं घर पर मुसीबत आती है तो पहले तुलसी चाती है कहने का तात पर अपने उपर ले लेती है आपके आने वाली मुसीबत को और कम कर देती है तो नुकसान कम होता है तुलसी के पौधे हमें से अपने घर के उत्तर पूरब में लगा है नीम का पौधा वैसे तो आपको पता है कि घर के आसप और वेवाहिक जीवन भी बहतर होगा इस बात को हमेशा याद रखिए असोक का पौधा जिस घर में असोक का पौधा होता है उस घर की सोक दुख दरिद्धा परेसानी सबसमाप्त हो जाती है बच्चों के बुद्धी भी तेज होंगे और पैसा भी ठीकेगा अगर असोक का पौधा आपने लगा लिया है तो अब यह है कि पीपल का पौधा घर में ना तो लगाएं पूजा करने के लिए भी गंबले में भी ना लगाएं पीपल और बढ़गत का पेड़ भूलकर भी मत लगाईए अब पास की किसी मंदिर में लगा सकते हैं अगर आपकी घर में है तो हटा कर अम्रूत का पौधा इसको भी घर में मत लगा येगा फलदार पौधे ना तो घर में लगाना चाहिए और नहीं फलदार पौधे का पेड़ का जो लकड़ी होता है उसका यूज करना चीए फड़नीचर में वरना संतान तरक्की नहीं करेगी और केक्टेस तो भू और फेस्टे करने ऐसा तानी लुकी में करएंगी में तरक्की में वीखावट अ आं लगा करेग इसे साथी इमली का पौधा है ये और घर के असपास होताने का इसलिकिर पर बुड़ी अत्माओं का वास होता हैं इस लिए इस बात का ध्यान रखिए अब पौधा करें हैं महंदी का पौधा क्या आपको पता है महंदी का पौधा भी अच्छा नहीं माना जाता है बाश्थू के नुसार यह असुभ crochet पतिभ भले ही आप महंदी पीट कर लगाया जाता है लेकिन इसको घर में उफ्ष आएई elds रखे हैं फूलदान में उठाकर साइड पढ़ा हुआ है सुखा वपूल बुके हैं पढ़ा हुआ है उसको पढ़ावा मत रहने दे उसको तुरंत घर से बाहर निकाले क्योंकि यह घर की नकात्मक्ता को बढ़ा देता है कपास का पौधा कहते हैं इस जिस भी घर में या घर क क्या आसपास होता है वहां असुपता ज्यादा होती है परिशनिया ज्यादा होती है बर्गत का पौधा का चाया भी आपके घर पड़ना पड़े ऐसी वेबस्था करें वह जीवन में मुश्किलें बढ़ जाएगी और फिर आप हाथ मलते रह जाएंगे अब यह है आम का प बैंबू ट्री लगाते हैं कि आपको पता है पहले जमाने में बैंबू ट्री घर से कहीं बाहर लगाया जाता था और जो सबसे बुजूर्ग आदमी होता था गाउं का वो लगाता था क्यूंकि इसके पीछे भी बहुत सारी मानेता हैं थी अब उन मानेताओं को लोग पर घर अंगर में आम का पेड़ अम्रूत का पेड़ यह सभी चीजें ठीक नहीं होता है संतान पर इसका असर पड़ता है और नहीं इन पेड़ों के जो लकड़ी होती है इसका यूच करना चाहिए घर में फंडिचर बेकर बनाने में इन बातों का ध्यान रखें और पुस है भी बढ़ गई बहुत दुख भी बढ़ रहा है कहीं अरिवार सही नहीं चल रहा है तो प्रयास करते रहा करो